Hello friends, Kumud here. As you can see ये विंटर का फ्लावर है, cockscomb इसको बोलते हैं, सेलोसिया भी बोलते हैं कई लोग इसको। तो ये सबसे पहले मैं सीड्स इसमें से ले रही हूँ क्योंकि ये सीड सीडिंग पे आ गया है। तो आ, मेरे पास इसके तीन कलर हैं। तो एक ये कलर है रेडिश मैरूनिश। सो आप ये देखिए नीचे का जो ड्राई ड्राई पार्ट है इसमें सीड्स बनने शुरू हो गए हैं। ये दूसरा कलर है, ये वेरी प्रिटी पिंक कलर है। तो इसमें भी आप नीचे की तरफ देखेंगे तो ब्लैक ब्लैक और थोड़ा ड्राइनेस दिखाई दे रही है। यहाँ से देखिए पूरा ब्लैक ब्लैक जैसा है और इसमें अगर पीछे की तरफ देखें तो पूरा ड्राई होना शुरू हो गया है। तो ये इंडिकेशन होता है कि इसके सीड्स बनने स्टार्ट हो गए हैं। तो बस इसको जब इस कंडीशन पे प्लांट पहुंच जाए तो फिर हमें उसको समझ लेना चाहिए कि इसमें से अब हम थोड़े दिनों में सीड्स निकाल सकते हैं। तो एक ये तीसरा कलर है मेरे पास, गोल्डन येलो, एंड ये भी बस सीड्स के लिए तैयार हो रहा है। और एक आप देखिए इसके पीछे से पूरा ड्राई हो गया है। ये जो छोटे-छोटे आपको ड्राई ड्राई सीड पॉट्स नज़र आ रहे हैं, बस इसी में से सीड्स निकलेगा। तो ये वीडियो बेसिकली बिगनर्स के लिए है जो कि नई नई अपनी गार्डनिंग शुरू करते हैं। तो सीड्स की जिनको प्रॉब्लम होती है, तो हम नर्सरी से प्लांट्स ले तो आते हैं बट फिर नेक्स्ट ईयर फिर लेने भागते हैं। तो उससे अच्छा है कि हम अपने सीड्स खुद तैयार कर लें। तो ये जो है मैंने इन तीनों के सीड्स निकालने हैं। एक का मैं ऑलरेडी निकाल चुकी हूँ which was dark maroon colour. तो वो आपको दिखाती हूँ कि उसके सीड्स, बस उसको नीचे से क्रश करो फ्रेंड्स और उसमें से सीड्स आपके अपने आप निकलने शुरू हो जाते हैं। तो ये देखिए इस तरह के सीड्स होते हैं, ब्लैक ब्लैक सीड्स, जैसे चौलाई के सीड्स होते हैं। चौलाई जो हमारी लीफी वेजिटेबल होती है उसके सीड्स होते हैं, बिल्कुल उसी की तरह ये दिखते हैं, एकदम चिकने और ग्लॉसी फिनिश है इसकी। और बस इन्हीं सीड्स को आप संभाल के रख लीजिए नेक्स्ट इस सीज़न के लिए।